आँखों की एक्सरसाइज ये एक काफ़ी कॉमन चीज़ है जो लोग प्रैक्टिस करते हैं और बहुत सारे कमेंट्स भी आते हैं, पेशेंट्स भी हमसे ओपीडी में पूछते हैं कि डॉक्टर साहब आँखों की एक्सरसाइज कौन सी करें हम जिससे कि आंखें अच्छी रहें और हमारी नज़र अच्छी रहे। तो आज हम कुछ मिथ्स दूर करते हैं आँखों की एक्सरसाइज के बारे में। नमस्ते, मैं हूं Dr Sumeet Agrawal और आप देख रहे हैं EyeHealthForYou, जहां आपको मिलती है एकदम सिंपल लैंग्वेज में आंखों से जुड़ी सारी जानकारी। आँखों की एक्सरसाइज पर से हमारी मेडिकल साइंस में बहुत ज़्यादा इसकी वैल्यू नहीं दी गई है। हमारे यहाँ पे योग वगैरह में आँखों की एक्सरसाइज करी जाती है और उसके रिज़ल्ट्स एज सच कोई बहुत ज़्यादा इसका फ़ायदा नहीं रहता है। तो इसको थोड़ा हम आज डिस्कस करेंगे कि कौन सी ऐसी आँखों की एक्सरसाइज हैं जिनके फ़ायदे हैं डेफिनेटली, और कौन सी ऐसी एक्सरसाइजेज़ हैं जो या तो उनके कोई फ़ायदे नहीं हैं या कुछ ऐसे भी हैं जिनसे नुकसान भी हो सकता है। तो आइए इस बात को समझते हैं। पहले हम बात कर लेते हैं आँखों की वो एक्सरसाइजेज़ जिनका डेफिनेटली एक फ़ायदा रहता है। तो हमारे योग में बहुत अच्छी एक एक्सरसाइज डिस्क्राइब्ड है जिसमें कि हम आँखों को थोड़ी हीट प्रोवाइड करते हैं। उसमें हम अपने हथेलियों को इस तरह रब करते हैं और रब करके जो हीट जनरेट होती है उसको हम अपने आँखों पर ऐसे लगाते हैं। तो ये एक बहुत ही अच्छी प्रैक्टिस है। इससे जो हीट जनरेट होती है हमारी बॉडी की वो नेचुरली पलकों पर पहुंचती है। इसका साइंटिफिक रीज़न भी है क्योंकि हमारी पलकों में यहाँ पे ग्लैंड्स होती हैं अंदर जो कि एक ऑयल निकालती हैं। कभी कभी वो ग्लैंड्स ब्लॉक हो जाती हैं, तो हम इस तरह जब हीट प्रोवाइड करते हैं तो वो ऑयल अंदर मेल्ट होता है और फिर हमारे आंसू के ऊपर एक प्रोटेक्टिव लेयर बना के रखता है जिससे कि आंखों में ड्राइनेस कम होती है। तो ये एक बहुत ही अच्छी प्रैक्टिस है। जब भी हम योग करते हैं यूजुअली आपने देखा होगा तो एंड में इसे करवाया जाता है। ये एक बहुत अच्छी एक्सरसाइज है। सेकंड एक जो एक्सरसाइज जिसका डेफिनेटली फ़ायदा रहता है वो होते हैं pencil push ups. Pencil pushup क्या होता है? बेसिकली उसमें कोई भी पेन या पेंसिल को लिया जाता है और उसे एक हाथ की दूरी पे ऐसे रखा जाता है और उसकी टिप पे फोकस करा जाता है। फिर धीरे धीरे इसको पास में लाया जाता है, एक पॉइंट तक इसे लाया जाता है जब कि ये एक के डबल नहीं हो जाए, एक के जब दो दिखने लगे तब उसे वहाँ पे रोक लिया जाता है और कोशिश करी जाती है उनको फ्यूज़ करने की, दो को एक बनाने की कोशिश करी जाती है और उसको होल्ड करके रखते हैं हम एटलीस्ट 10 सेकेंड्स के लिए।
तो ये पेंसिल पुशअप होता है। ये किसके लिए फ़ायदा होता है? जिन लोगों को convergence इनसफिशिएंसी है। convergence इनसफिशिएंसी मतलब जिनको पास का देखते टाइम प्रॉब्लम होती है, क्योंकि हमारी आंखें प्रॉपरली एक साथ उस पर फोकस नहीं कर पाती हैं। तो ये बेसिकली एक फोकस करने की प्रैक्टिस होती है और इसको करने से डेफिनेटली जिन लोगों को पास का वर्क करते टाइम आंखों में थकान होती है या दर्द होता है, उनके लिए एक बहुत अच्छी exercise है जो उसमें उनकी convergence को इम्प्रूव करती है। तो मेरे एक्सपीरियंस में ये दो ऐसी exercise हैं जिनके डेफिनेटली फ़ायदे रहते हैं। उसके अलावा एक exercise है जो बहुत ही ऐसा है, कभी कभी उसका नुकसान भी हो सकता है। तो जैसे आँखों को काफ़ी लोग बंद करके और सब दूर एक्सट्रीम नज़र में उसको दौड़ाते हैं, जैसे कि ऊपर की तरफ देखना एक्सट्रीम, फिर नीचे की तरफ देखना, साइड की तरफ देखना और अंदर ही अंदर बंद करके आँख को चारों तरफ घुमाना। तो ये पर्टिकुलर exercise का मेडिकल साइंस में कोई प्रूवन बेनिफिट नहीं है। इससे कहा जाता है ऐसा कि शायद ब्लड सर्कुलेशन इम्प्रूव होता है, आँख की मांसपेशियाँ मजबूत होती हैं, बट आँख की मांसपेशियाँ ऑलरेडी इतनी एक्टिव रहती हैं, आँख बॉडी की one of the most fast acting और एक्टिव मसल्स होती हैं ये, कि ऑलरेडी ये हमेशा टिप टॉप फॉर्म में रहती हैं। इनको हम एडिशनल exercise करके ज़्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं बना सकते हैं। उल्टा इसका कभी कभी नुकसान हो सकता है। नुकसान कैसे? जिनको अगर हाई पावर है, माइनस पावर है और वो इस तरह की exercise करते हैं, तो अंदर आँख का जब मूवमेंट हम करते हैं इस तरह एक तरफ से फिर सडनली दूसरी तरफ, तो अंदर का जो जेल है, आँख के अंदर एक जेल होता है, विट्रस जेल, उसका बहुत सडन मूवमेंट होता है। अगर आप इस तरह देखें तो अंदर बहुत तेज़ मूवमेंट होता है और ये जेल जो है retina से चिपका हुआ रहता है। सडन मूवमेंट करने से retina पर खिंचाव पड़ सकता है और वहाँ से retina ब्रेक हो सकता है, फट सकता है और आगे जाके ये retina डिटैच कर सकता है, जो एक बहुत ही सीरियस बीमारी होती है। retina डिटैचमेंट पे हमारे और भी वीडियोस हैं, वो आप ऊपर चेक कर सकते हैं। तो ये ऐसी एक चीज़ है जो कि कोई प्रूवन बेनिफिट नहीं है इसका, कभी-कभी इसका नुकसान भी हो सकता है। तो मेरी राय में ये करने का कोई भी पॉइंट नहीं है, क्योंकि अगर किसी चीज़ का फ़ायदा नहीं है, उल्टा नुकसान का चांस है, तो क्यों उसे करा जाए। इसके अलावा और भी कुछ ऐसी exercises तो नहीं, पर लोकल कुछ विधियां रहती हैं, जैसे कि लोग आँख में प्याज का रस डालते हैं या गुलाब जल डालते हैं। तो मेरी ओपिनियन में ये भी कोई फ़ायदा नहीं करती हैं, उल्टा इससे इन्फेक्शन का, क्योंकि ये चीज़ प्योर नहीं होती हैं, ये चीज़ में बैक्टीरिया होते हैं, तो उससे इन्फेक्शन भी हो सकता है, आँख जल सकती है। हमारे पास आते हैं इस तरह के पेशेंट्स जिनकी आँख पूरी तरह इन्फेक्शन हो जाता है, पुतली सड़ जाती है, तो ये चीज़ें करने का भी कोई ख़ास बेनिफिट नहीं रहता है। तो ये कुछ कॉमन eye exercises थी जिनके बारे में मुझे आपसे बात करना ज़रूरी थी, क्योंकि ये काफ़ी पेशेंट्स पूछते हैं हमसे कि इन्हें करें नहीं करें। तो सिर्फ जो pencil push ups एक जो बताए थे हमने, दूसरा जो आंखों को हीट देते हैं हम पाम्स को रब करके, ये दो ऐसी चीज़ें हैं जिनका मुझे डेफिनेटली फ़ायदा लगता है करने को। बाकी मेरे ओपिनियन में तो दूसरी exercises करने का कोई फ़ायदा नहीं है, क्योंकि आंखें अपने आप सेल्फ मेंटेनिंग हैं। आप बस अच्छा डाइट लीजिए, रेगुलर आंखों का चेकअप कराते रहें और आँख को चोट से बचाएं। यही आप करेंगे तो आपको आंखें आपका ज़िंदगी भर अच्छा साथ देंगी। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। उम्मीद करता हूँ इससे आपको फ़ायदा हुआ होगा। कमेंट सेक्शन में ज़रूर डालें अपने आँखों से रिलेटेड सारे सवाल, ताकि मैं दे सकूँ उनके जवाब। अच्छा देखिए, अच्छे से देखिए। धन्यवाद और नमस्ते।